हेलो गाईज कैसी हैं आप लोग उमीद करता हूँ अच्छे होंगे आज हम बात करेंगे रनबीर कुपूर की बाई जुलाई को रनबीर कुपूर की फिलम रिलीज होने जा रही है रनबीर चार साल वाद परदे पर वापसी करेंगे रनबीर की कुछ मुवी को छोड़ दें उनकी highly expected movie ने खराब ही बिजनेस किया है तो आईए जानते हैं एंसम हंग रनबीर कुपूर की फिलम शमशेरा का इंतजार तो आपको बेसब्री से होगा इस फिलम से फैंस ही नहीं क्रिटिक्स को भी बहुत उमीद हैं बिग बजट की ये बड़ी मुवी क्या box office पर धमाल म चाप आएगी इसका पता कल चलेगा इस बीच एक बात गौर करने वाली है वो ये कि रनबीरपूर की कुछ मुवी को छोड़ कर उनकी highly rated movie ने खराब ही बिजनेस किया है जैसे ये movie बेशरम बेशरम फिलम की रिलीज से पहले काफी बज़ बना हुआ था मुवी का पर्मोश चैदा थी जगा जासूस काट्रीना कैफ वर रनबीर कपूर की फिलम जैसे हाल किसी movie का नहा हो इस film की making के वक्त रनबीर और काट्रीना का रिच्टा बुरे फेश से गुजर रहा था जिसका असर अनुराज बासू की फिलम की making पर भी पड़ा बड़ी मुवी बड़ी ये फिलम 120 क्रोड में बनी थी लेकिन इसने स्रिफ 40 क्रोड की कमाई की फिलम को लेकर काफी हाइप थी लेकिन यह movie अपना जादू नहीं चला पाई तमाशा इम्तियाज जली के direction में बनी फिलम तमाशा एक unique love story है फिलम को लेकर जबर्दस ट्रेंड बनाया लेकिन movie चल नही पाई बुरी तरह से pity और worldwide एक 66 क्रोड का collection किया रोकेट सेलमेंस के रोल में लोगों ने रनवीर को मिला जूला response दिया फिलम ने average business किया बॉक्स ऑफिस पर movie खास चली नहीं जो उमीद इसके business पर लगाई थी वैसा film परफॉर्म नहीं कर पाई सांवरिया रनवीर आज चाह और सोनम की मासूमियत हो सब factors भी रनवीर की नईया पार नहीं लगा पाई इन movie की तरह है रनवीर कपूर की शमसेरा सी भी लोगों को काफी उमीद हैं देखना होगा फिलम लोगों का दिल जीत पाती है या नहीं राइस कमेंट बॉक्स में बताएं आपको क्या लगता है र वीडियो अच्छी लगिया तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल नाटिक्रेशन को भी प्रेस करें